साथियों आपको याद होगा, NDA की बैटर में हमने संकल पलिया था कि हम देश की गरीबी को गरीबों की ताकत से ही गरीबी को पनास करेंगे इसलिए इन वर्षों में हमारा सबसे जाना जोड गरीबों को ससक्त करने पर रहा हमने स्रम योगी को सनमान दिया, डिगनीटी और लेबर पर बल दिया, हमने गरीब को सुरक्षा का एसाथ दिया, हमने गरीब को ये विश्वात दिया कि आपके हर प्रयास के पीछे, एन डिये सरकार एक बरोसे मन साथी की तरह आपके साथ खड़ी है, जैसे किसान को अगर सही बीच और खाद पानी मिल जाए, तो वो पैदावर का रिकॉर्ड बना देता है, वैसे ही हमने गरीबों को सतक्त करने के लिए उन्हें हर संभव मदद की, इसका परिर्णम क्या आया, अभी नीती आयो की सबसे ताजा स्टड़ी आई है, आप में से कुछ वित्रों ने उसका उलेग भी किया, इस स्टड़ी के मुताबिक 2015-16 के बाद के पाँच वर्सों में ही साड़े तेरा करोड लोग गरीबी रेखा से बहार आ गए हैं, इसके पूर्वा वर्ल बेंक की रिपोर्ट के सामने आया, कि कैसे बहुत कम समय में ही 40-42 करोड लोगों ने गरीबी को परास्त किया है, आयमेप के मुताबिक Extreme Poverty याने अती गरीबी भी भारत में खत्म होने की कंगार पर है, यह आयमेप का रिपोर्ट कह रही हैं, साथियों, यहां NDA के आप सभी साथी तो जमीन से जुड़े लोग हैं, आप देखिए, जब किसी गरीब को पक्का घर मिलता है, तो यह सिर्फ एक छट की जरुवत पुरा नहीं करता है, बलकि यह उस परिवार को सुरक्षा कबच देता है, उसके सपनों को पंख देता है, जब गरीबों को बैंक लोन देने के लिए सरकार अपनी तरप से गारंटी देती है, तब उनको एक साथी मिलता है, एक सहारा मिलता है, और ऐसे में प्रगती के लिए तरक्की के लिए उनके प्रयास दो गुने हो जाते हैं, जब गरीब को हम मुप्त इलाज का भरोसा देते हैं, तो उससे एक परिवार ही नहीं, बल्कि उसके आने वाली पीडियों का भविश्य भी सुरक्षित हो जाता है, आप सभी जानते हैं, कि पहले जब गरीब परिवार में बिमारी आती थी, तो उसके पास दो ही विकल्प होते थे, या तो अपनी आँखों के सामने अपनों को जीवन के लिए संगर्श करते देखें, या फिर मकान, दुकान, खेत, खलिहान, जो भी थोड़ा बहुत पास में हो, उसे बेचें या गिर भी रखें, पीडी दर पीडी गरीब को गरीब रखने के इस कुछ चक्रों को भी NDA सरकार की अनेक योजनाओं ने तोड़ दिया है, गांदी जी से लेकर बाबा सा बांबेड कर और लोहिया जी तक सभी ने जिस सोशल जस्टिस की सामाजिक न्याय की अवधारा की थी, और मैं समता हूं हम जो कर रहे हैं वो यही सच्चा सोशल जस्टिस है, सामाजिक न्याय, एंडिये सरकार ने वोट बेंक की राजनीति को विकास वाद की राजनीति में बदला है, ये एंडिये सासन ही है, जिसमें छोटे किसानों, रहिडी पट्री, फुटपांत वालों को पहली बार मदद मिल रही है, हमारे विश्वक अर्मा साथियों को भी पहली बार ये विश्वास मिला है कि उनके लिए भी कोई सरकारी योजना बन सकती है, साथियों, गरिबी से भारत की इस लड़ाई का एक और पक्षा है, आप सब ये भी जानते हैं कि पहले हमारी माताओ बहनों के नाम पर प्रॉपर्टी खरिंदे का चलन कमी था, वे एक प्रकार से घर के समाज के आर्थिक फैसलों से कटी हुई थी, देश की आधी आबादी और परिवार को चलाने वाली ताकत का जब ये हाल हो, तो गरीबी से पार पाना आसान कैसे हो सकता था, अब जब बहनों के नाम बैंक अकाउंट खुले, उनके नाम पर घरों की रजिष्ट्री हुई, उनके नाम पर रण मिलने लगे, तो एक नया सामर्त समाज में पैदा हुआ, मुद्रा योजना की सबसे बड़ी लाभारती हमारी बहने है, स्टार्ट अप इंडिया की सबसे बड़ी लाभारती हमारी बेटिया है, जो देश में नव करोड स्वयम सहायता समू बने हैं, उनकी सबसे बड़ी लाभारती गाउं बर रहने वाली दलीत, पिछडे आदिवासी समाज की बेहने हैं, मैं पिछडे देनों मत्रपदेश गया था, एक आदिवासी गाउं में गया था, वहाँ ये स्वयम सहायता समू की आदिवासी बेहनों से मिलना हुआ, जितने समू ते उनकी अब तो हम्यारी पहचान है, हम लगपती दीजी हैं, हमारा कारोवार इतना है, कि आज हम लगपती बन गए हैं, ये बहुत बड़ा परिवर्तन है साथियों, एंडिये सरकार ने महिलाओं के कल्यार को उनकी तकलीफ कम करने को सरवोच्च प्रात्विक्ता दिये हैं, जब घर में टॉइलेट बना, तो बहनों को सम्मान और सुरक्षा दोनों मिला, जब नल से जलाया, गैस का सिलेंडर आया, तो उनकी परिशानी कम हुई, उनके समय की बचत हुई है, इस समय को वो अपने परिवार की आय बढ़ाने में उप्योग कर रही है, यह सिर्फ गरीबी से बहार निकलने का प्रयास नहीं है, बलकि विमेन लेट डेवलोप्मेंट का रास्ता है, जिसे एंडिये ससक्त कर रहा है, आज डिफेंस से लेकर माइनिंग तक हर सेक्टर को बेटियों के लिए खोल दिया गया है, देश को पहली आदिवासी महिला राष्पती देने का सौभा गया, एंडिये को मिला है,